जैसे जैसे विधानसभा चुनाव पास आते जा रहे हैं, वैसे वैसे कांग्रेस में कलह खुलकर निकलकर सामने आ रही है। पहले sachinpilot सभाओं के माध्यम से अपनी सरकार पर निशाना साधते हैं, तो वही मुख्यमंत्री भी sachinpilot पर निशाना साधते हैं। बयानबाजी का दौर थमने का नाम नहीं ले रहा है। Rajendra Gudha भी लगातार बयान देने में लगे थे बीते दिनों। दिव्या मदेरना भी सोशल मीडिया के जरिए अपनी सरकार पर निशाना साधने में लगी थी। लेकिन जिस तरह आला कमान यहाँ आते हैं, राजधानी जयपुर या अलग अलग जिलों में दौरा करते हैं, चाहे वो प्रभारी हो रंधावा, वो कहते हैं कि हमारी पार्टी में सब कुछ सही है, हम वापस सत्ता में रिपीट करेंगे। लेकिन अब जिस तरह का मामला निकल कर सामने आया है, Rajendra Gudha पर अपहरण का मामला दर्ज होता है और Rajendra Gudha कहते हैं कि बिना मुख्यमंत्री की अनुमति के किसी मंत्री पर केस दर्ज नहीं होता। तो कहीं ना कहीं Rajendra Gudha की ओर से मुख्यमंत्री पर निशाना साधा गया। इससे पहले भी भरी सभा में Rajendra Gudha कह चुके हैं कि उनकी पत्नी कहती है कि मुख्यमंत्री के खिलाफ बयानबाजी ना करें, क्योंकि मुख्यमंत्री के खिलाफ बयानबाजी करेंगे तो आप पर मामले दर्ज होंगे। और ऐसा प्रकरण जब अपहरण का प्रकरण Rajendra Gudha पर दर्ज होता है तो उनके, उनका कहना है कि मुख्यमंत्री के इशारे पर मेरे पे मामला दर्ज हुआ है। हालांकि विधानसभा चुनाव पास में है, लगातार सभाएं का दौर देखने को मिल रहा है। सभाओं के माध्यम से अपनी सरकार पर निशाना साधने की कोशिश की जा रही है। पहले sachinpilot गुट के विधायक जो है sachinpilot को मुख्यमंत्री बनाने को लेकर बयान देने में लगे थे। वहीं इशारों इशारों में जब सभाएं sachinpilot की ओर से की जा रही थी, पेपर लीक प्रकरण में अपनी सरकार पर निशाना साधा। उसके बाद मुख्यमंत्री की ओर से कहा गया कि उनकी पार्टी में एक कोरोना है। तो कहीं ना कहीं जिस तरह के हालात कांग्रेस में बने हुए हैं, कांग्रेस में अभी भी सब कुछ सही नहीं चल रहा है। प्रभारी रंधावा की ओर से बैठक तो रखी गई, बैठक में मंथना भी की गई और कहा गया कि पार्टी में सब कुछ सही है, हम रिपीट करेंगे। लेकिन जिस तरह के हालात कांग्रेस में बने हुए हैं, इससे साफ जाहिर हो रहा है कि कांग्रेस में अभी भी सब कुछ सही नहीं है। बयानबाजी का दौर थमने का नाम नहीं ले रहा है। सभाएं तो की जा रही है, सभाओं के माध्यम से अपनी सरकार पर निशाना साधने की कोशिश की जा रही है। sachinpilot एक तरफ बयानबाजी कर रहे हैं, मुख्यमंत्री एक तरफ बयानबाजी कर रहे हैं। ऐसे में कैसे कांग्रेस रिपीट करेगी? जनता के बीच तो जा रहे हैं, चार साल के कामों का ब्यौरा भी रखा जा रहा है कि चार साल में किस तरह के काम कांग्रेस सरकार की ओर से किए गए हैं, चाहे वो चिरंजीवी योजना हो, प्रशासन शहरों के संग, गांवों के संग हो, इनका ब्यौरा भी दिया जा रहा है। लेकिन वहीं दूसरी ओर कहीं ना कहीं विपक्ष को भी मौका कांग्रेस पार्टी खुद ही देने में लगी है। अपनी ही पार्टी के खिलाफ बयानबाजी करने वाले विधायकों को लेकर जो विपक्ष है उनका भी यही कहना है कि कांग्रेस सत्ता में रिपीट करने की बात कर रही है, मतभेद और मनभेद खत्म करने की बात कर रही है, लेकिन आपसी कलह ही खत्म नहीं हो रही है। चार साल में जनता के विकास के काम नहीं हुए, केवल कुर्सी बचाने का काम किया गया। अब चूंकि चुनाव पास में है, ऐसे में रिपीट करने की बात कांग्रेस कर रही है, लेकिन मतभेद और मतभेद अब खुलकर सामने आ रहे हैं। जैसे चुनाव पास में आ रहे हैं, लगातार बयानबाजी का दौर चल रहा है। ऐसे में आला कमान अब किस तरह की मंथना करेगा, किस तरह इन मतभेद और मनभेद को खत्म करेगा, क्योंकि प्रभारी जब नियुक्त किया गया तो एक जिम्मेदारी उनकी भी बनती है। पूर्व में जो प्रभारी थे अजय माकन, वो पूरी तरह से फेल हो गए थे। अब नए प्रभारी आए हैं, इनके लिए भी एक परीक्षा के तौर पर देखा जा रहा है कि क्या वो विधानसभा चुनाव जिता पाएंगे। अब मतभेद और मनभेद को लेकर आला कमान क्या निर्णय लेगा, ये भी देखने वाली बात होगी। Basant Pandey, TV9 Jaipur.